हाँ जी बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको एक बहुत ही गुड न्यूज़ देने वाला हूं, बहुत बड़ी न्यूज़ देने वाला हूं। तो वो न्यूज़ क्या है कि आपका एग्ज़ाम का डेट जो है वो अनाउंस्ड हो चुका है। एग्ज़ाम का डेट जो हमारा अनाउंस हुआ है वो है 27 अप्रैल से, जो कि बहुत टाइम मिल गया हमें। तो मैंने सिंपली आपके सामने रखा है कि 13 अप्रैल में, फेब में आज से अगर काउंट करें तो फेब में 13, 31 और टोटल हमारे पास आज से 64 डेज है। 64 डेज में हमारे एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा? हमारे दो नंबर के चार क्वेश्चन होंगे, तीन नंबर के चार क्वेश्चन होंगे, पांच नंबर के चार क्वेश्चन होंगे। टोटल 40 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा, 10 मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल क्वेश्चन होगा एग्जाम में। आज एक न्यूज़ जो है, गुड न्यूज़ क्या है, अभी बस लास्ट तक देखो, दो मिनट में आपको रिवील करते हैं। हमारा सिलेबस क्या है बेसिकली वो देखते हैं। हमारा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, रिटायरमेंट डेथ है, डिसोल्यूशन है, डिबेंचर है, कंपैरेटिव एंड कॉमन साइज है और कैश फ्लो स्टेटमेंट, उसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया सी एफ एस। तो जी एनपीओ में क्या है, एनपीओ 10 मार्क्स का हमारे एग्जाम में आएगा, जिसमें दो नंबर का एक क्वेश्चन, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन और फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। रिटायरमेंट और डेथ कितने का आएगा, छह नंबर का आएगा ये चैप्टर, डिसोल्यूशन छह, इन दोनों को बेसिकली मिला के मैं बारह नंबर ट्वेल्व मार्क्स का काउंट कर रहा हूं। इसके बाद क्या है, डिबेंचर आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा। इसमें आठ नंबर का क्वेश्चन कैसे आएगा, इसमें छोटे छोटे क्वेश्चन बन के बनेंगे, पांच तीन का ऐसे रेशियो बनेगा। इसके बाद कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट कितने का होगा, थ्री मार्क्स का, और सीएफएस होगा सेवन मार्क्स का। ये तो मार्किंग स्कीम है जो कि Cbse ने आपको पहले भी दे दिया है, तो इसको ज्यादा डिटेल में डिस्कस करने का कोई फायदा इतना मतलब कि मतलब नहीं रह जाता कि मैं आप लोगों का टाइम ज्यादा लूं। आज जो मैं रिवील करने वाला हूं, आज जो मैं एक गुड न्यूज बताने वाला हूं कि ये पूरा का पूरा सिलेबस मैं आपको 40 डेज में कवर करवाऊंगा विद डिटेल आपके टीएस ग्रेवाल के प्रैक्टिकल क्वेश्चन के साथ रेगुलर क्लासेस में 40 डेज में, और उसके बाद रिवीजन भी करेंगे और उसके अंदर लाइव क्लासेस भी होंगी, ये बात ध्यान रखना। तो आप तैयार हो जाइए, कल से रात को 9 बजे नाइट नाइन ओ क्लॉक से रेगुलर क्लासेस हमारे चैनल पे आएगा। दोस्तों को शेयर करिए। मेरा मोटिव यही है, जो बच्चे किसी भी रीजन से नहीं पढ़ पाए हो, चाहे कहीं के भी हो, स्टार्ट करें और जुड़ जाएं चैनल से और लग जाएं। ज़्यादा टाइम नहीं है, सारी स्ट्रेटेजी हम फॉलो करेंगे, सब करेंगे एक एक करके, जो रेगुलर क्लास में होता है ना सेम वैसे ही करने वाले हैं, ठीक है ना। तो बस आपको यही न्यूज़ देने वाले थे। याद रहे, आप अपने दोस्तों को बताएं, LIKE करें, सब्सक्राइब करें अगर आपका लगता है कि वैल्यूएबल हमें कंटेंट मिल रहा है तो, नहीं तो आप तो स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
मेरा एक, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, देखिए मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे बच्चों को अच्छे से अच्छा डिलीवर्ड करना, और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको अच्छे तरीके से पढ़ना, ठीक है। आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाइए, मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाऊंगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। तो जय हिंद प्यारे स्टूडेंट, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। तो चलिए ठीक है।